क्या बदलने वाली है यूपी की राजधानी क्या लखनव से हटने वाला है राजधानी का तमगा क्या राजधानी के लिए नए जिले का होगा राज्य अभिशे क्या सियम योगी करने जा रही है ये बड़ा काप यूपी की राजधानी लखनव जहां से यूपी की सियासत की दिशा और दशा तैह होती है क्या उस लखनव को राजधानी से हटानी की तैयारी चल रही है क्या योगी सरकार इस मनसूवे पर काम कर रही है क्या सियम योगी का बार बार एउध्या तौरा इसी ओर इशारा कर र अब आप कहेंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं अचानक ऐसा क्या हो गया जो ये ख़बर हवा में तेड़ने लगी बताएंगे आपको इन कयासों की पूरी दास्ता समझाएं गया ये भी बताएंगे कि अचानक हमारे ऐसा कहने के पीछे आधार क्या है लेकि उससे पहले कुछ और हैं जिसे जानना आपके लिए जरोरी है आपको याद होगा कि जब मानिनिय सुप्रीम कोट ने एउध्या में राम मंदिर बनाने का फैसला सुनाया था तब से लेकर अब तक सियम योगी आधितिनाथ कई बार एउध्या का दोरा कर चुकी है अपने दोरे के दोरान जह उध्या में कैबनेट की बैठक भी कर चुकी है जिसके बाद से ही अपवाओं का वाज़ार गर्भ होने लगा था लोग ये कयास लगाने लगे थे कि सियम योगी कुछ बड़ा करने वाले हैं लेकिन हम आज जिस आधार पर ये बात कह रहे हैं उसे सुनकर आपके मन में ये इसका कोई ठोस आधार नहीं है फिर भी सवाल उठता है कि अगर आधार नहीं है तो ये बात कहां से निकल कर सामने आई हैं तो चलिए बताते हैं आपको दरसर श्री राम जन्मुमी तीर्थ श्यत्र ट्रष्ट के कोशा ध्यक्ष गोविंद देवगिरी ने अपने एक संब अधार ना जताई थी कि आने वाले वक्त में हो सकता है कि स्यम योगी के मन में ऐसे कोई विचार आजाएं पूरी पिश्वती चेपना वाईद्य तो कीची चारी है तो पुझ्य मंत्री महदय योगी जी को अधार आजाए कि क्यों रोक्तर पुझेश की राठ्या कि अधा कोई वनाना जाए कि पुझ भी आसम्माव नहीं है यह हो सकता है वो हो ता नहों हो सुना आपने क्या कह रहे हैं गोविंद देप की रीजी कैसे एक छटके में उन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी और बहुत बड़े संकेत दी जिसे सियासी गलियारों में हल चल मचनी तेह है क्योंकि अगर ऐसा होता है तो निश्चत तौर्थ से इसका फाइदा बीजेपी को मिलेगा क्योंकि सीम योगी का ये कदम कहीं न कहीं हिंदू वोट फैंक को पूरी तरह से बीजेपी के पाले मिलाकर खड़ा कर दिखा श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत